SHAITAAN का ADVANCE BOOKING के बारे में अगर मैं बात करूँ ना दोस्तों, एट प्रेजेंट आठ बजे तक की रिपोर्ट मेरे पास आ चुकी है। सो सोचा आपके पास, आपके साथ शेयर करूँ मैं ये रिपोर्ट। भाई ये <laughs> कुछ अलग ही लेवल का धमाका लग रहा है रे मुझे, मैं नहीं सोचा था ये चीज़। ओके ठीक है, पर मैं एक बात कहूँगा कि आज आई थिंक पाँच तारीख है ना, छः सात पाँच है हमारे पास, छः है सात है, आठ तारीख को फिल्म आ रही है। मतलब भाई यार एक होना चाहिए रे ADVANCE BOOKING। वैसे हम बोल तो रहे हैं कि अच्छा हो रहा है, इतना भी नहीं हो रहा है यार। मतलब मैं ये सोच रहा हूँ कि ADVANCE BOOKING की ही बात करूँ मैं, ठीक है AjayDevgn के फैंस जो है वो वॉकिंग ऑडियंस ही ज़्यादा आती है, पर मैं सिर्फ ADVANCE BOOKING की बात करूँ तो क्या दो ढाई तीन करोड़ टाइप का ही मिलेगा क्या? उसके अकॉर्डिंग तो बारह तेरह करोड़ के आसपास आएगा फिर COLLECTION day one, even with अच्छी वॉकिंग ऑडियंस बोल रहा हूँ मैं, अगर अच्छी नहीं आई तो ग्यारह ही करोड़ बोल रहा हूँ मैं। देखते हैं अभी क्या होता है। हम खुश तो है, ये अच्छी बात है, पर अब आज से ज़्यादा और रफ्तार बढ़नी चाहिए, यही उम्मीद है boss. As compare to yesterday और उससे पहले के अभी दिन, उस कंपेयर से आज का अच्छा लग रहा है, पर भाई वो रफ्तार थोड़ी और ज़्यादा भी बढ़े तो ज़्यादा बेटर है, ऐसा मेरा पर्सनल ओपिनियन है। अभी बात करते हैं दोस्तों, अब लाखों में आपको दिखेंगे बहुत सी, अ, जो सिटीज़ वगैरह है, कहाँ पे बढ़ा है मैं सिर्फ वो बता रहा हूँ। गुजरात में भाई 2.8 लैक्स के ऊपर हो चुका है। कौन बोल रहा था यार कि गुजरात में ये फिल्म का ADVANCE BOOKING अच्छा नहीं होगा, भाई हो रहा है, बहुत खतरनाक हो रहा है उल्टा। अ, कर्नाटका में सेवन लाख के करीब हो चुका है, मध्य प्रदेश में चार लाख के ऊपर हो चुका है, बीस लाख के ऊपर महाराष्ट्र में, उड़ीसा में वन पॉइंट फाइव लैक्स, पंजाब में वन पॉइंट फोर लैक्स। ये देखो कल की तुलना में आज अब सिर्फ लाखों में दिख रहा है, पहले वो सिर्फ के में यानी कि हज़ार में दिख रहा था। आ, राजस्थान चार लाख के ऊपर हो चुका है, तमिलनाडु साढ़े सॉरी पौने चार लाख के ऊपर हो चुका है, तेलंगाना सवा पाँच लाख के ऊपर हो चुका है, उत्तर प्रदेश दो लाख के ऊपर हो चुका है, डेढ़ लाख के ऊपर वेस्ट बंगाल, बारह लाख के ऊपर दिल्ली हो चुका है। सिर्फ रीजन्स की बात करूँ तो दिल्ली बारह लाख के ऊपर, मुंबई चौदह लाख के ऊपर, पूना चार लाख के ऊपर, बेंगलुरु साढ़े सॉरी सवा छः लाख के ऊपर, हैदराबाद सवा पाँच लाख के ऊपर, कोलकाता डेढ़ लाख के ऊपर, अहमदाबाद एक लाख के ऊपर, चेन्नई सवा तीन लाख के ऊपर। वेरी नाइस यार। सूरत ट्वेंटी फाइव के, जयपुर ढाई लाख के ऊपर, चंडीगढ़ एटी फाइव के ऊपर, एटी सेवन के के ऊपर भोपाल है, लखनऊ फोर्टी फाइव के के ऊपर है। और या मतलब आपको एक अंदाज़ा आ चुका होगा, मैंने सिर्फ ये बताया है कि कहाँ कहाँ बढ़ा है। इंदौर फोर्टी फाइव के के ऊपर है, नागपुर 55 के ऊपर है। मैं सिर्फ वो लिस्ट बता रहा हूँ कि कहाँ पे ADVANCE BOOKING बढ़ रहा है, बढ़ चुका है कल की तुलना में आज। पटना 45 के ऊपर है और रायपुर है 75 के के ऊपर। ओके, अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों एट प्रेजेंट जो ADVANCE BOOKING की रिपोर्ट है वो मेरे को जो मुझे देखने को मिल रही है लास्ट एक जस्ट मिनट मैं आपको बता देता हूँ। जो शोज़ है वो है 4700 शोज़ के ऊपर का ये रिपोर्ट है। टिकट सोल्स की बात करूँ तो 29,000 के टिकट्स बुक हो चुके हैं और 70.2 लैक्स, 70.2 लाख का ADVANCE BOOKING हो चुका है। एक्चुअली ये मैं कट टू कट बात करूँ तो ये सुबह हमें जो रिपोर्ट हम देख रहे हैं उसमें 1 करोड़ को क्रॉस करनी चाहिए थी फिल्म, लेकिन ठीक है, ओके है, होप करते हैं कि आगे भी चलेगी। जो लोग बोलते हैं कि भाई फिल्म वॉकिंग ऑडियंस पे चलेगी, फिर भी भाई ऐसा नहीं रहता है कि सिर्फ वॉकिंग ऑडियंस, ADVANCE BOOKING भी थोड़ा सा अट्रैक्शन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहती है फिल्म के। भले बजट कम है तो क्या हुआ, 60-70 करोड़ दिखा रहा है अभी एट प्रेजेंट बजट। विकीपीडिया में कुछ 70 करोड़ कल अपडेट हुआ था, अभी नहीं देखने को मिल रहा है बजट कितना है, पर उस टाइप का है भाई बजट। मुझे पहले लगा था AjayDevgn की फीस नहीं है, एडीएफ का जो है वो फुल प्रोडक्शन नहीं है इस फिल्म का, एडीएफ की तरफ से को प्रोडक्शन ही है फिल्म का। मतलब AjayDevgn ने फीस जो ली है 25 करोड़ वो सही ली है। तो मुझे पहले लगा था कि एडीएफ ने प्रोड्यूस की है, रियल प्रोडक्शन इस फिल्म का भाई PanoramaStudios की फिल्म ही है। AjayDevgnFilms के पास राइट्स वगैरह होंगे मे बी, पर को प्रोडक्शन है उनका आई थिंक सो। ये कंप्लीट भोला जैसी नहीं है, AjayDevgn की फिल्म नहीं है ये, PanoramaStudios वालों की फिल्म है। सो 25 करोड़ सच में उन्होंने लिया है मतलब, तो उस अकॉर्डिंग 60-70 करोड़ का बजट है। जो लोग मुझे पूछ रहे थे ना 50 करोड़, तो मैंने तब सोचा था जब इनका कोई फीस नहीं होगा, ऐसा नहीं है। अभी रिपोर्ट जो आई है कल एनडीटीवी की और टाइम्स ऑफ इंडिया पिंक विला की, तो भाई वो लोग झूठ नहीं बोलते। I mean at least budget को लेके 60 से 70 करोड़ बजट है कम से कम। वो बजट क्रॉस हो जाएगा अरे वो इशू नहीं है। अगर तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया अगर 85 करोड़ नेट COLLECTION कर सकती है तो SHAITAAN ने तो 100 करोड़ कम से कम करने ही है, वो बात नहीं है। हिट तो हो ही जाएगी, सुपर हिट भी हो सकती है, पर थोड़ा ADVANCE BOOKING बढ़ना चाहिए रे। चलो शुरुआत है, अभी भी 2-3 दिन है, 3 दिन है लगभग। So hope for the best. Share कीजिए वीडियो को।